मैकेनिक दोस्तों, यह है चमचमाती ब्रांड न्यू sp 160। अगर इसके टेल पैनल पे देखें 160 लिखा हुआ है। इसकी मैंने इनसाइड डिटेल वीडियो जब से बनाई है, काफ़ी अच्छा रिस्पांस हमारे मैकेनिक भाइयों ने दिया। काफ़ी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग कमेंट हमें देखने को मिला कि इसकी जितनी ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल हो सके हमें दीजिए, क्योंकि सर अभी यह गाड़ी नई है मार्केट में, कुछ भी खराबी आती है तो हम लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में डिटेल के साथ एक ट्रेनिंग सेशन करने वाले हैं, मैं आपको बताता हूँ। अभी मैंने इसके चाबी स्विच को ऑन कर दिया, क्लियर। अब मैं इसके सेल्फ का उपयोग करता हूँ। गाड़ी का सेल्फ रेगुलर राउंड हुआ, इसका इंजन भी घूमा, बट हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। साथ ही यहाँ पे एम आई एल लैंप जो होता है, माल फंक्शन इंडिकेटर लैंप, ये यहाँ पे जला हुआ रह गया। ए बी एस का भी एरर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे गाड़ी हमें इंडिकेट करके बता रही कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। अब प्रॉब्लम क्या है वो मैं आपको बता दूं। यहाँ पे मैंने इसके CKP sensor को कर रखा है ओपन। ये क्या है? CKP यानी क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर। इसके कपलर कनेक्शन को मैंने ओपन कर रखा है और जब मैंने इसे ओपन किया, जब इसकी गाड़ी का आगे सिग्नल नहीं जा रहा, जिससे हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, तो आप समझ सकते हैं आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल के साथ बताने वाले हैं कि ये CKP sensor बाहर क्यों दिया गया है, इसका काम क्या है, कैसे वर्क करता है, कभी खराबी आए तो कैसे टेस्टिंग करना है, इनपुट आउटपुट कैसे दिया जाता है, इसे सारी चीज़ें बताएंगे। तो प्लीज़ आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप अगर वीडियो को लाइक करें या ना करें, बट वीडियो को पाँच से सात मैकेनिक को ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें, ताकि जो छोटे मैकेनिक होते हैं, रोड साइड मैकेनिक होते हैं, उनको इस तरह से नई नई गाड़ियों का इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाता है, ट्रेनिंग नहीं मिल पाती है, मेरे वीडियो से ही सीखते हैं और सारे सेंसर की टेस्टिंग करने का प्रोसीजर उनको पता चलता है। तो जी हाँ, याद रख लें, Honda SP 160 with PDF with book बताएंगे, तो बने रहें वीडियो में, थोड़ा सा टाइम दें हमें। देखिए एकदम बारीकी से समझाएंगे, बच्चों की तरह आपको जानकारी देंगे, ताकि आने वाले समय में यूनिकॉर्न हो, sp 160 हो, आसानी से आप सोल्यूशन निकाल सकें। बने रहें वीडियो में। चलिए मैं आपको टेस्टिंग प्रोसीजर बताता हूँ बुक के साथ। सबसे पहले इसकी जानकारी देने से पहले मैंने इसके कपलर कनेक्शन को निकाल ही लिया है। अब इसके यहाँ से CKP को भी निकाल लूँ, टेस्टिंग व्हीकल है ये। चलिए मैं इसे यहाँ से निकाल लेता हूँ। और इसके डिसएडवांटेज के बारे में मैंने कई सारे वीडियोस बना रखा है, पाँच पाँच लाख मैकेनिक भाइयों ने देख के अलग अलग अपना जो है विचार रखा है कि इसे ओपन करके कोई अगर डस्ट पार्टिकल इसके अंदर डाल दे तो काफ़ी परेशान होगा, कोई भी एक बोल्ट खोल के इस तरह से CKP निकाल के ले जाएगा। मल्टीपल टाइप के अपने विचार रखें तो सबका अपना अपना विचार रहता है। आप भी अगर आप चाहें तो अपना कमेंट हमें जो है जाहिर करके बता सकते हैं कि इसे कोई यहाँ से ओपन कर सकता है, कोई डस्ट पार्टिकल इस तरह से डाल सकता है, या अगर देखें तो होंडा वालों का एक पहल है कि हमारे मैकेनिक भाइयों को ध्यान दिया, एज अ फोर व्हीलर का जो टेक्निकल चीज़ें हैं वो अब टू व्हीलर में लाने लगा। जैसे आप समझे अगर CKP ख़राब हुआ या इसके अंदर डस्ट पार्टिकल लगे तो आप बाहर से भी इसे क्लीन करके अच्छे से यूज में ला सकते हैं और अपने घंटों का काम मिनटों में कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन निकाल सकते हैं। क्लियर।
इसे मैंने ओपन कर लिया। चलिए हम इसके बारे में समझते हैं पहले कि कंपनी इसे क्या कहती है, क्या चीज़ के लिए इसे उपयोग में किया गया है। देखें, सबसे पहले मैंने इस चीज़ को हाईलाइट कर लिया। देखिए, कंपनी अपनी ट्रेनिंग बुक में कहती है कि CKP यानी क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर को जो हम लोग उपयोग में लाते हैं, एकदम आसान शब्दों में हिंदी में समझाते हैं। बाकी ये जो the ignition pulse generator is mounted the termination, ये जो पूरा कंप्लीट लिखा हुआ है, बट इससे नीचे आप देखें इसको हिंदी में कंपनी क्या कहती है। इस सेंसर से हमें इंजेक्टर द्वारा फ्यूल के इंजेक्ट किए जाने के समय की जानकारी मिलती है। समझ रहे हैं मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं? इस सेंसर से इंजेक्ट के द्वारा फ्यूल को इंजेक्ट किए जाने की समय की जानकारी मिलती है और इंजन की स्पीड का पता चलता है। इससे यह निर्धारित होता है कि कितना फ्यूल इंजेक्ट होना है। क्लियर? अगर CKP sensor खराब रहा तो हमारी गाड़ी का जो ईसीएम यह डिटेक्ट नहीं कर पाएगा कि इंजन को कितना फ्यूल चाहिए, कितना स्पार्क चाहिए। पांच ऐसे पॉइंट को मैंने हाईलाइट किया है और यूं ही हाथ में ही लिख के आपको क्लियर समझा दिया है। सबसे पहला काम इसका क्या होता है, स्पार्क जनरेट करना। दूसरा काम होता है फ्यूल जनरेट करना। तीसरा काम होता है इंजन की स्पीड क्या है वो ईसीएम को एज अ सिग्नल प्रोवाइड करना। चौथा, क्रैंक का डायरेक्शन क्या है, क्रैंक किस पोजीशन पे है, पिस्टन कहाँ पे है, टीडीसी पे है, बीडीसी पे है, वो बताना। पांचवा, ईसीएम को time to time signal provide करना। ये पांच काम। अगर कोई भी आपको पूछे कि CKP जो गाड़ियों में लगा होता है, crankshaft position sensor, pickup coil या फिर जो है CAS भी आप इसे बोल सकते हैं, क्रैंक एंगल सेंसर, तो ये जो लगा होता है इस तरह से फोर व्हीलर की तरह इसमें भी डिजाइन करके दिया गया है। तो इसकी टेस्टिंग की ओर बढ़ेंगे, बट इसकी वर्किंग को पहले समझ लें। तो जब भी कोई पूछे तो ये पांच चीजें आप उनको बता दीजिए कि स्पार्क यही जनरेट कर रहा है, फ्यूल यही जनरेट कर रहा है, इंजन की स्पीड को ईसीएम तक यही पहुंचा रहा है, क्रैंक के एंगल को यही बता रहा है कि कौन से एंगल में क्रैंक है, कौन से जगह पे पिस्टन है, ताकि स्पार्क में और फ्यूल में कोई ऐसा प्रॉब्लम ना हो। और पांचवा, ईसीएम को time to time signal, speed, rotation, गति सारा जो है इसके ईसीएम को पहुंचाता कौन है, CKP. यहाँ तक तो क्लियर हो गया। और यहाँ पे मैंने आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में समझा दिया कि इससे हमारी कंपनी क्या कहती है। आप चाहें तो पीछे करके वीडियो को देख के अच्छे से समझ सकते हैं। मैं एक चीज़ बार बार रिपीट करके नहीं बताऊंगा ताकि इरिटेट ना हो हमारे व्यूवर्स। अब देखें मेन चीज़ यहाँ पे क्या है कि पहले की गाड़ियों में आपने देखा रहेगा कि CKP के अंदर सिर्फ के सिर्फ दो वायर हुआ करता था, सिर्फ के सिर्फ दो वायर। एक के अंदर ग्राउंड लिया जाता था और दूसरा एज अ सिग्नल वर्क करता था। बट अब यहाँ पे मैं अगर दिखाऊं तो इसके अंदर तीन वायर दिए गए हैं। अब हमारे मैकेनिक भाई यहीं कंफ्यूज होकर गिर जाएंगे कि मैं करूँ तो करूँ क्या, टेस्टिंग प्रोसीजर इसका रहेगा क्या, तो फिर मैं किस लिए हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब हमारे व्यूअर्स करते हैं किस लिए, जानकारी के लिए। अब मैं बता देता हूं, मैंने यहाँ पे भी इस पॉइंट को हाईलाइट कर लिया है CKP को। क्या हाईलाइट किया, CKP, crankshaft position sensor. तो ये है हमारा CKP, कौन सा है, ये, ये यूनिट जो है यहाँ है CKP. इससे एक जो मेन वायर है, कलर कोड आप समझें, व्हाइट प्लस रेड कलर का सीधा connection ECM, engine control module या engine control electronic control module भी इसे आप कह सकते हैं। बाकी का जो दो वायर है, देखिए पहला वायर तो व्हाइट प्लस रेड ईसीएम से कनेक्ट हुआ, दूसरा wire blue plus yellow ECM से कनेक्ट हुआ, तीसरा वायर जो व्हाइट प्लस येलो ईसीएम से कनेक्ट हुआ। अब इसका टेस्टिंग प्रोसीजर आपको जानना बेहद ही जरूरी है। कैसा है टेस्टिंग प्रोसीजर वो मैं आपको सिखा देता हूं। जब भी आपकी गाड़ी में पिकअप की समस्या हो, जब भी आपकी गाड़ी में स्पार्क की समस्या हो, इंजेक्टर छिड़काव ना करे, मीटर में चकलाइट जला हो या एरर कोड आए CKP का, तो टेस्टिंग का मेथड क्या रहेगा। सबसे पहले मल्टीमीटर को आपको होल्ड करना है 12 वोल्ट डीसी मोड पे। चलिए मैं इसे ऑन कर लेता हूं। ये मीटर हमारा ऑन हो गया। ऑटो में से ले चलेंगे इसे हम डीसी वोल्टेज पे, क्योंकि जब भी ईसीएम किसी सेंसर्स और एक्चुएटर्स को वर्किंग के लिए जो भेजता है ना, 5 वोल्ट का रेफरेंस भेजता है। अभी मैंने डीसी वोल्टेज पे सेट कर दिया है, आपको मैनुअली सेट करने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये जो मीटर है ऑटोमेटिक सेंसिटिव है, टच सेंसिटिव से काम करता है। हमें सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि CKP sensor को वर्किंग के लिए जो डीसी सप्लाई आना चाहिए रेफरेंस वोल्टेज, वो आ रहा है कि नहीं। तो उसे चेक करने वाइट प्लस जो रेड कलर का वायर है उसके अंदर एक पतला सा प्रोब ऐड कर देंगे ताकि हमें परफेक्ट सिग्नल मिल सके। क्लियर। पहला वायर हम इसके अंदर यहाँ पे ऐड कर देंगे और दूसरा वायर हम कहीं से ग्राउंड में ऐड कर देंगे। जैसे हम इसके नट बोल्ट में कहीं पे भी ले लेंगे ना तो हमें इसका सिग्नल करेक्ट मिल जाएगा। अभी देखें इसका कनेक्शन छूट जा रहा है। चलिए मैं अच्छे से होल्ड करके आपको दिखा देता हूँ। अभी देखें एक वायर को मैंने क्या किया, पॉजिटिव टर्मिनल को ब्लैक प्लस व्हाइट में ऐड कर दिया, नेगेटिव टर्मिनल को मैंने ग्राउंड दे दिया इसे बॉडी अर्थ से। अब देखें मैंने क्या यहाँ पे आपको बताया कि जब भी बी एस सिक्स की गाड़ियों में जो रेफरेंस वोल्टेज आता है वो 5 वोल्ट का आता है। इसे मैं होल्ड कर लेता हूँ ताकि आपको क्लियरली समझा सकूँ। ये देखें ये होल्ड हो गया। अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ रीडिंग क्या दिख रहा है आपको। देखें 4.983, वो भी क्या है डीसी वोल्टेज, इसे मैंने होल्ड करके रखा और लाइव रीडिंग इसका दिख रहा है 27 डिग्री सेल्सियस पे। तो इसको वर्किंग के लिए परफेक्ट 12 वोल्ट का जो सप्लाई आना चाहिए वो आता है बैटरी और फ्यूज बॉक्स से। 5 वोल्ट का आ रहा है, यानी इसका ईसीएम से सप्लाई आ रहा है। जैसा कि आपको मैंने Wiring Diagram में दिखाया कि इसका जो रेफरेंस व्हाइट प्लस रेड में आएगा वो ईसीएम के थ्रू आएगा। तो ये क्लियर हो गया, इसे मैंने चेक कर लिया। अब बचा इसके अंदर दो वायर। तो दो वायर कंपनी रिकमेंडेड क्यों दिया गया है ये आप जान लें और टेस्टिंग का तरीका आप सीख लें। अब देखें यहाँ पे जो ये वायर है ब्लू प्लस येलो कलर का, ये टाइम टू टाइम ईसीएम को सिग्नल प्रोवाइड करता है। क्लियर। बीच में जो येलो प्लस व्हाइट कलर का वायर है ये एज अ ग्राउंड वर्क करता है। मैं भी आपके साथ लाइव प्रोसेस फिर दिखाता हूँ, लाइव चेक करके कि ग्राउंड कैसे चेक किया जाता है।
हमें इसे ग्राउंड चेक करने के लिए बीच जो वाइट प्लस येलो वाला वायर है उसमें एक वायर को अटैच कर देंगे और मल्टीमीटर के डायरेक्शन को हम थोड़ा सा चेंज करके बीप मोड पे ले चलेंगे। ये है इसका बीप मोड। अब बीप मोड कैसे चेक करना है, एक वायर को यहाँ पे चेक लगाएंगे और दूसरा वायर को कहीं से भी ग्राउंड देंगे ना तो बीप बजेगा। मल्टीमीटर को मैंने बीप मोड पे होल्ड किया, बीच वाले वायर पे कनेक्शन लिया, एक वायर को ग्राउंड से ऐड करते हैं। इसके अंदर परफेक्ट बीप का साउंड आएगा, एकदम कंफ्यूजन ना हो, टेस्टिंग का एकदम मेथड गलत नहीं हो सकता है। अच्छे से फिक्स करके आपको दिखाते हैं, बीप का साउंड हंड्रेड परसेंट आएगा। ये देखें, तो टेस्टिंग में गलत हो ही नहीं सकता, पीडीएफ का भी गलत हो ही नहीं सकता। मैं माइक को एकदम नज़दीक ले जाकर इसका बीप सुना देता हूँ ताकि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। थोड़ा लीजिए साउंड पकड़िए। अभी यहाँ एक वायर मैंने लिया, दूसरा वायर यहाँ पे टच कर, ये देखो बीप आ रहा ना, एकदम क्लियर होगा, कोई भी कंफ्यूजन जनरेट आपका होना ही नहीं चाहिए। सारी चीज़ें क्लियर हो गया कि एक वायर में पिन जो वन है इसके अंदर लाइए थोड़ा माइक आवाज़ हमारे मैकेनिक भाइयों तक पहुंचना चाहिए। देखिए पहला जो वायर है इसके अंदर इनपुट आया, दूसरा जो वायर है ग्राउंड के लिए वर्क कर गया जो मैंने चेक करवा दिया, तीसरा wire time to time signal भेजेगा। क्लियर। अब यहाँ तक आपने टेस्टिंग कर लिया तो ये भी जानकारी होनी चाहिए कि ये जो हमारा CKP sensor है ये ख़राब है या सही है, इसे कैसे चेक करना। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मल्टीमीटर के मदद से। जब टाइम टू टाइम यहाँ पे हम इसके मेटल के डायरेक्शन को चेंज करेंगे तो आपको इसके सिग्नल के अंदर फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगा। वो अभी मैं लाइव करके दिखाता हूँ इसके डायरेक्शन को चेंज करके। अब इसके CKP को चेंज चेक करने के लिए फिर इसके डायरेक्शन को चेंज करेंगे और मल्टीमीटर को ले चलेंगे ऑटो मोड पे, ऑटो। अब यहाँ पे हम इसके मल्टीमीटर से चेक करेंगे इसे। अब पिन के यहाँ पे आप एक बार देख लें और फिर मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये है इनपुट और ये है आउटपुट, बीच का है सिग्नल, तो बीच वाले कनेक्शन को छोड़ देना है। रेड वाले प्रोब को पिन वन पे ले लेना है और ब्लैक वाले प्रोब को पिन थर्ड पे ले लेना है और रीडिंग आपको मीटर में शो करेगा। पिन वन और पिन थर्ड दो को जैसे आप परफेक्ट तरीके से टच करेंगे ना तो रीडिंग दिखेगा वहाँ पे। अभी देखें मैंने कनेक्शन लिया है पिन वन और पिन थर्ड पे, रीडिंग देखें इस तरह से इसका फ्लक्चुएशन हो रहा, हाथ हिल जाता है ना, परफेक्ट कनेक्शन मिल नहीं पाता है, तो इसलिए इस तरह से ऊपर नीचे रीडिंग फ्लक्चुएट करता है। सही से एक बार परफेक्ट कनेक्शन में अगर आपको दिखा दूँ ना तो टेस्टिंग मेथड आपके लिए एकदम आसान हो जाएगा। आप रीडिंग देखें 1.7 और 4 का फ्लक्चुएशन है। अब जैसे इसको यहाँ पे ले जाएंगे तो देखिए रीडिंग में आपको बदलाव देखने को मिलेगा। आप इसके ऊपर जैसे फेरबदल करेंगे ना ऐसे ऐसे, तो आपको पता चलेगा कि इसका जो सिग्नल है वो आउटपुट ये भेज रहा है। इससे आप क्लियर पता लगाएंगे कि आपका जो मैग्नेट के अंदर जो टीथ बनी होती है ना, उससे टाइम टू टाइम ऐसे सिग्नल जाता रहता है ईसीएम का। तो ये सिग्नल आउटपुट निकाल रहा है कि ना, आप ऐसे टच करके चेक कर सकते हैं। तो मैं जैसे इसको परफेक्ट एंगल में टच करता हूँ तो वहाँ पे सिग्नल के अंदर फ्लक्चुएशन मिलता है। तो ये आपको परफेक्ट पता चल जाएगा कि आपका CKP sensor है। ये सारे टेस्टिंग में अगर आपका CKP करेक्ट इसी तरह से आपको डेटा शेयर करता है तो आपको बिना कुछ टेस्टिंग किए अच्छे से इस वाले एरिए को क्लीन करना है और आपको इसे फिटिंग करना है। फिर आपकी गाड़ी भी स्टार्ट होगी और किसी से आपको पूछने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगा, गाड़ी एकदम परफेक्ट तरीके से स्टार्ट होगी। तो चलिए मैं इसे लगाता हूँ और स्टार्ट करके आपको दिखाता हूँ।
इसे लगाने के लिए परफेक्ट तरीके से क्लीन करें और चाहें तो आप थोड़ा सा इसके अंदर ऑयल या ग्रीस का उपयोग कर सकते हैं ताकि लीकेज की समस्या कभी ना हो। इस तरह से इसे फिक्स करेंगे और इसके ऊपर का जो एक बोल्ट है उसे टाइट करेंगे। फिर इसके सॉकेट कपलर को यहाँ पे ऐसे फिक्स करके इसके अंदर का जो डस्ट कवर है इसे हम यहाँ पे प्रोटेक्शन कवर को ऐसे फिक्स कर देंगे और डायरेक्ट गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। सारी चीज़ें चेक करके फिट करने के बाद गाड़ी के इग्निशन स्विच को तीन या पाँच बार ऑन ऑफ करेंगे। फिर गाड़ी को डायरेक्ट ऐसे स्टार्ट करेंगे। सिंगल सेल्फ में आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही आपकी गाड़ी तीन से पाँच किलोमीटर चलेगी ऑटोमेटिकली मीटर से चेक लाइट चला जाएगा, क्योंकि गाड़ी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहेगा। आप आगे से इसकी इनपुट चार्जिंग वगैरह भी ऐसे चेक कर सकते हैं। गाड़ी हमारी 13.8, 13.9 का बैटरी वोल्टेज निकाल रही है। देखिए 14 वोल्ट चला चली गई है। गाड़ी एकदम परफेक्ट है। उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको हेल्पफुल भरी जानकारी मिली हो, सीखने लायक चीज़ें मिली हो। आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। हमारे मैकेनिक भाइयों को क्लियरली सारी चीज़ें समझ में आना चाहिए। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।